नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल घरेलून उसके पर आप सभी का स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे अमर बेल के फाइदों के बारे में तो चलिए सुरू करते हैं अमर बेल गंजे पन गठिया जोडों के दर्द बवासीर चोट लगने पर बच्चों की लंबाई बढ़ाने नजर कमजोर होने पर आधी रोगों पर उप्योगी है अमर बेल अकसर पेडों की टहनियों पर फेली हुई पाई जाती है अमर बेल बहुत कोमल रसीली हरी होती है अमर बेल लगबग पूरे भरत वरस में पाई जाती है अलग अलग राज्यों में अमर बेल को आकास बली, कसू से हिंद, सोन लता, निर्मुली, आलोक लता, अमर बेल, रस बेल, आकास बेल, डोड़न उलू, तेंगा, अंधा बेल पर फेक दो तो ये वही पर बढ़ने लग जाती है और पेड की टहन्यों का रस चस कर जीवित रहती है अमर बेल मिट्टी में नहीं होती, इसलिए आकास बेल भी कहते हैं, अमर बेल गहरी पीली हरे रंग में पाई जाती है, अमर बेल का आयूर्वे जगत में विसेश अस् उसमें दो चमच तिल तेल मिलाकर सिर पर मसाज करने से बाल जढ़ना रुख जाते हैं, वो तूटे बाल पूने आने लगते हैं, अमर बेल बालों के लिए रामबान दवा मानी जाती है, रोज अमर बेल को घोट कर बालों को दोने से जल्दी फाइदा होता है, अमर बेल ब घोट कर पेश्ट बना लें, गठिया जोडों के दर्द अंगो जगह पर लेब लगा कर पटी कर दें, अमर बेल पेश्ट तूरंत गठिया जोडों का दर्द सूजन ठीक करने में सक्सम है, बवासीर ठीक करें अमर बेल, बवासीर होने पर 20 गराम अमर बेल का सवरस लेकर इसको 5 गराम जीरा पावडर और 4 गराम काली मिर्च पावडर में अच्छे से गोट कर एक गिलास पानी में मिलाकर लगातार सुबह साम 3 दिन पीने से खूनी और बादी बवासीर दोनों में ही बहुत आराम होता है। चोट लगने पर अमर बेल चोट के घाव और दर्द निवारन के लिए अमर बेल खास है। घाव के चारो और अमर बेल पीस कर एक चमच गाएं की घी के साथ मिलाकर लगाने से घाव जल्दी भर जाती है और दर्द भी नहीं होता है। बच्चों की लंबाई बढ़ाने में अमर बेल सक्सम है। नजर तेज करने में अमर बेल सायक है। सुवस्त वेक्ति को भी अमर बेल का सेवन महीने में एक से दो बार जरूर करना चाहिए। अमर बेल कई तरह के रोगों को सरीर से दूर करने में सक्सम है। तो दोस्तो यह था आज का हमारा वीडियो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तुसे लाइक करें और जादा से जादा से एर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें